आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello students, हमारे पास क्वेश्चन है a source and a listener are in unidirection at motion with velocities 30 and 45 kilometer per hour respectively. If both have started to move simultaneously from one place same place, then apparent frequency heard by the listener will be. Question में हमसे क्या बोला जा रहा है कि एक source है यहाँ पे साउंड का, मान लीजिए उसका फ्रिक्वेंसी एफ है और इसी जगह पे बगल में जस्ट उसके listener है। listener मतलब कोई ऑब्जर्वर है यहाँ पे। दोनों जो है फर्स्ट पहला का जो source का जो वेलोसिटी है वो है 30 kilometre per hour velocity of source, और जो वेलोसिटी ऑफ listener है वो है 45 किलोमीटर पर आवर। ओके, हमसे पूछा जा रहा है कि दोनों, सबसे पहले बोला गया है कि दोनों जो है एक साथ जो है मोशन करना शुरू करते हैं, तो जो फ्रिक्वेंसी सुनाई देगा listener को source का, वो जो ट्रू फ्रिक्वेंसी होगा एफ उससे कम सुनाई देगा या एफ से ज़्यादा सुनाई देगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, डॉपलर इफेक्ट लगाएंगे। जो फ्रिक्वेंसी सुनाई देता है एक्चुअली में F dash equal to original frequency F into velocity of sound, okay, plus minus velocity of listener divide by velocity of sound plus minus velocity of source. ये हमारे पास होता है डॉपलर फार्मूला, डॉपलर इफेक्ट का फार्मूला। अब देखिए, अगर ये टर्म एक से कम होगा इसका मतलब एफ डैश जो है एफ से छोटा है, और ये टर्म अगर एफ से वन से ज़्यादा होगा तो एफ डैश जो होगा एफ से ज़्यादा होगा। तो इस टर्म को निकाल लेते हैं। तो क्योंकि दोनों जो है एक जो कुल मिला के जो एल होगा वो हमारे पास क्या है, source से दूर जाने की कोशिश कर रहा है तो कम होगा वी माइनस फोर्टी फाइव, और नीचे जो होगा ये source से जब दूर जा रहा है इसका मतलब एफ डैश जो होगा ये टर्म इस तरह से एडजस्ट होगा कि एफ डैश जो होगा एफ से कम होगा। उसी तरीके से ये भी दूर जा रहा है थर्टी, जो source है वो भी थर्टी से दूर जा रहा है मतलब, तो इस केस में क्या होगा हमारे पास, इस केस में हमारे पास होगा कि जैसे फोर्टी फाइव से listener जा रहा है और थर्टी से ये जा रहा है source, तो कुछ समय बाद का कंडीशन क्या होगा कि listener जो होगा यहाँ पहुँच गया होगा फोर्टी फाइव पे और जो source होगा यहाँ पे थर्टी से जा रहा होगा। रिलेटिव कुल मिला के देखो तो अगर source को रेस्ट पर रख दे तो source अगर जीरो पे है तो listener पंद्रह से जा रहा है आगे की तरफ, तो अगर लेकिन अगर ग्राउंड के रिस्पेक्ट में देखें तो listener फोर्टी फाइव से जा रहा है और source जो है थर्टी से जा रहा है। तो source जो होगा इसको अप्रोच करने का कोशिश कर रहा होगा listener को, तो नीचे जो होगा ये फ्रिक्वेंसी एफ डैश इंक्रीज होगा, तो भी माइनस थर्टी तो कुल मिला के हमारे पास ये टर्म का वैल्यू ये बन जाएगा। तो इसको हमको चेक करना है कि ये वन से बड़ा है या वन से छोटा है। तो भी अगर मान लेते हैं हम 340 लेते हैं तो 340 माइनस पैंतालीस डिवाइड बाई 340 माइनस तीस। तो ये वैल्यू आ जाएगा हमारे पास दो सौ पंचानवे डिवाइडेड बाई तीन सौ दस। तो लेस देन वन आ गया। इसका मतलब एफ़ डैश जो होगा हमारे पास वो एफ़ से छोटा होगा, लेस देन एफ़। इसका मतलब जो हमेशा जो फ्रिक्वेंसी होगा एफ़ डैश जो सुनाई देगा listener को, वो एक्चुअल फ्रिक्वेंसी से कम होगा। तो ये हमारा आंसर हो गया। Thanks.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।